सब्सक्राइब करते हैं हमारे न्या टोपिक बिटवाइज ऑपरेटर तो हम कर रहे हैं C++ में हम देखेंगे बिटवाइज ऑपरेटर कहां करते हैं क्यों यूज किया जाता है बिटवाइज ऑपरेटर को बिटवाइज ऑपरेटर दूज तो मैनिपुलेट मैनिपुलेट दाटा इसमें हम डाटा को गैनिपुलेट करने लिए यूज करते हैं तो मारे बिटवाइज ऑपरेटर होते हैं कौन कौन से हैं वो देखते हैं बिटवाइज एम पर लेटे ए वो पर लेटे ए पर लेटे कौन से हैं सबसे पहले हमाले पास ऑपरेटर है बिट वाइज एंड ऑपरेटर कौन सा है बिट वाइज एंड फिर हमाले पास है बिट वाइज और पिन है हमाले पास बिट वाइज एक्स्थिव और बिट वाइज और पिन है माले पास वाइज पास वाइज पॉपलिवें यह साइट किसके लिए है बन्स कॉपलिवेंट के लिए फिर हमाले पास है शिफ्ट लेफ्ट परेटर और फिर हमाले पास है शिफ्ट राइज यह हमाले पास कुछ बिट वाइज ऑपरेटर होते हैं बिट वाइज एंड बिट वाइज और बिट वाइज एक्स्क्लूजिव और वन्स कॉंपलिवेंट शिफ्ट राइज तो हम इनको बन बाइज समझ लेते हैं जो वेगते करेंको और यह हमारी पास क्या है जुनेरी चे पर यह के उपरेंट के इस गरेंगे उस करेंगे से समझते एंड को मान लिए हमारे पस एक ही वैल्यू है जीरो जीरो बन वन और वी की है हमारे पास जीरो वन जीरो पर अब इसके उपर हम रपना विट्वाइज ऑपरेटर जो हमारे यूज करते हैं सबसे पहले हम बिट्वाइज एंड अजारें यहां पर क्या एगा एंड किया लगेगा i am 41 यहांग जीरो पर अपरेटर जीडर मी पडेशन की तिरुए हंग जीरो जीरो। जीरो पर हमारे परस्क्या में जीरो फशीरो अपर मारे पास क्या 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 है वाई हम जीरो को फॉर सकते हैं और वन को प्रवीं यह उसकते हैं जा οeverd प्रिव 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 एग्जाम्पल है हमारा a bitwise or b इसमें हमारे परस क्या एगा हम और यूज करेंगी तो उसमें क्या एगा 0000 ठीक है 0 और 1 इत्म्त के चेज करें इसको बना जाएक चीज़ आगर एक चीज़ इस में से ट्रू हुए तो एक दीजान होता है जब दोनों ही स्यूंद समें होता है इसकी bitwise exclusive word अब हमारे पास यहां पर क्या रखी है value A की value हमारे पास है 0011, B की है 0101, अब इसमें हम exclusive word कैसे लगाएंगे, exclusive और हमारे पास value प्रूद आती है जब हमारे पस दोनों, इसमें पास यह नहींव नहीं हो डिहाँ और इसमें फाल सेंगा अब होगा спрос हृत एक वारे पीख बूरा का के दिख में रखी हो तो bit wise जो हमारे पास exclusive हो रहे है उसमें one one true तभी आए रहे है जिब दोनों value same हो ठीक है यहां पे दोनों value same थी तो अमने true कर दिया ठीक है अब यहां पे दोनों value different थी तो अमने zero zero कर दिया फिर हमारे पास आदक से तो operator हमारा once complement हमें अ कौंपली में दालते हैं महें एक है क्या जाएगा जो रख़िए 0 है वो बन हो जाएगी तो जीव दूर्स हमारे पास यहां चाहरे हो फंपन और 00 अगर बी का इतांब निजान के देख़े तो यहां में जीडों वैंन के जिडों जीडों यहां हमारे पास किया है once complement अब हमारे पास आता है shift left operator, कौनसा operator shift left operator, इसको सुनजते हैं, मालीजी हमारे पास एक x value है, वो है 0101, 0101, यह हमारे पस तोई value है, अब हमें इसके क्या लगाना है shift operator, कौनसा लगाने पहले left पास, तो क्या हो, और हमें 3 bit उसको आके सर्काना है, left side में हमें इसको manipulate करना है, अब यह क्या करेगा, इसमें हमारे पास जो values है, जो इक bit है, यह left side में shift हो जाएंगी, 3 number shift हो जाएंगी, और जो last में बचेंगी, जो भी 3 digit हमारे का 3 है, जो भी बचेंगी वहां पर हमारे का 0 से पैड हो जाएगा, जैसे कि अब हमारे पास क्या है, यहां पर 0, 0, 1, 0, 1 यह है, अब हम इनको 3 left इदर कर देगे, हम यहां ऐसे करते हैं, इसको समझते हैं, हमारे पास, हमने इनको 3 इदर left shift कर गया, तो यह तीनों तो इस साइड आजेंगी, यहां से हमारे शुरू होगा, यह, ठीक है, हमने 3 left कर देए, साइड में shift कर देए, limits को, तो यह 3 bit तो हमने टाली, हमारे पस जाए, 1, 0, 1, 0, 1, यहां से लेके, यहां तर, 4 की बात करते हैं, हम यहां से ले लेके, आगी की 4 को shift कर देए, लाश्ट में, जो space रह जाता है, खाली, वहां पर हम zero से pad कर देए, ता करेंगे, zero से pad कर देए, यहां हमारे पर shift left operator, अब हम बात करते हैं, shift left में, left side हमारे पास हम बिट को manipulate करते हैं, और जो right side, जो space रह जाता है, उसको pad कर देते हैं, zero से, और shift right operator है, इसमें हम ट्याजरे न देखते हैं, यह जैसे हमने अपनी बिट यह वाली यही, आप हमें जाता है, राइट में shift कर दा है, तो हम क्या करेंगे, जो right वाली side की, जो हमारे पास bit 7 को हमने manipulate कर दिया, तो हमारे पास कांसे start हो यहां से, तो जो हमारे पास left side है, वो space खाली रह गया, क्योंकि हमने right side मे अपने जो यह thing को shift कर दिया, ठीक है, तो हमारे पास यहां पर खाली रह गया, spaces को हम zero से pad कर देगे, हम right side में pad देगे, इस और left side में pad कर देगे zero से, यह हमारे पास value जाएगी, तो इस तरह से हम अपना bitwise operator जो होते हैं, उनको use करते हैं, तो हमने देखा हमारे पास bitwise operator हैं, bitwise and, bitwise or, bitwise exclusive or, once compliment, and हमारे पास क्या है, shift left or shift right, thank you.